Hey guys, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका Vedemy के यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ PhD admission from IISER Kolkata. तो IISER कोलकाता में जो पीएचडी एडमिशन है उसका एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, आप जाके फिल कर सकते हैं। इस वीडियो में सारी डिटेल्स आपको बताऊंगा। डिटेल्स बताने से पहले मैं एक समरी बता देता हूँ कि आखिर इसकी एलिजिबिलिटी क्या है। सो, सबसे पहले बात करें बेसिक एलिजिबिलिटी की, तो इसमें एमएससी, एमटेक, B.Tech या फिर जो बीएससी फोर ईयर का प्रोग्राम होता है वो इसके लिए एलिजिबल है। कौन कौन? एमएससी, एमटेक, B.Tech और बीएससी फोर ईयर प्रोग्राम इसके लिए एलिजिबल है। अब बात करते हैं फेलोशिप की, तो फेलोशिप में तीन टाइप के स्टूडेंट्स इन्होंने रखा है। पहला जेआरएफ, लाइक जिन्होंने सीएस कोई भी JRF examination, for example CSIR, NET की बात नहीं हो रही, एलएस की बात नहीं हो रही, CSIR JRF कैटेगरी या फिर डीबीटी कैटेगरी वन या फिर icmr वगैरह, जो अगर जेआरएफ एग्जामिनेशन क्वालिफाई किया है तो कैटेगरी वन में है। ऐसे स्टूडेंट्स अपना टॉपिक चूज करने के लिए फ्री है, वो जिस टॉपिक पे काम करना चाहते हैं, जिस फैकल्टी के अंदर काम करना चाहते हैं, वो फ्रीली चूज कर सकते हैं। तो उन्हें पूरी पूरी छूट है जो भी जेआरएफ स्टूडेंट्स हैं। और इसमें इन्होंने लिस्ट भी दे रखी है कौन से टीचर किस टॉपिक पे काम करते हैं, तो आप उस लिंक के थ्रू आप उस पर्टिकुलर प्रोफेसर की प्रोफाइल देख सकते हैं और फिर चूज कर, कर सकते हैं आप किसको आप किसके अंडर आपको काम करना है। नेक्स्ट कैटेगरी है कैटेगरी टू। कैटेगरी टू में जिन्होंने लाइक GATE क्वालिफाई किया है या फिर CSIR LS qualified है या iit jam qualified है, ठीक है, तो ऐसे एग्जाम्स जिन्होंने क्वालिफाई किया है और साथ ही साथ जिन्होंने कोई भी एग्जाम नहीं क्वालिफाई किया है जो थर्ड कैटेगरी है, तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जो उनके प्रोफेसर हैं उनके अंडर कुछ प्रोजेक्ट्स आए हुए हैं, कुछ स्पॉन्सर प्रोजेक्ट्स हैं, उसके अंदर वो वर्क कर सकते हैं। तो इसमें यही होगा कि आपको टॉपिक अपने चूज नहीं कर सकते, जिस प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है वही आपका पीएचडी टॉपिक बन जाएगा। इसमें अराउंड जिनके पास GATE उनके पास अराउंड लाइक अराउंड उनके पास फोर टू फाइव सीट्स हैं, और जिनके पास कोई एग्जामिनेशन क्वालिफाइड नहीं है, लाइक आपने कोई एग्जामिनेशन क्वालिफाई नहीं किया है, तो इसमें एक सीट है। सो एक बार फिर से मैं समरी बता दूं, IISER Kolkata PhD admission में एमएससी, एमटेक, B.Tech या फिर बीएससी फोर ईयर प्रोग्राम्स एलिजिबल हैं। साथ ही साथ इसमें जिन्होंने जेआरएफ क्वालिफाइड किया है वो किसी भी फैकल्टी किसी भी टॉपिक पे वर्क कर सकते हैं। नेक्स्ट स्पॉन्सर प्रोजेक्ट्स के लिए या तो GATE, CSR, LS या iit jam चाहिए, और सिर्फ एक ऐसा स्पॉन्सर प्रोजेक्ट है जिनमें इन्होंने कोई भी नेशनल एग्जाम क्वालिफिकेशन नहीं मांगा है। तो चलिए बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में।
सो, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने लाइक लिख रखा है PhD admission for 2024 semester और उसके बाद ये जो आप लिस्ट देख रहे हैं यहाँ पे लाइक डिफरेंट डिफरेंट प्रोफेसर्स के और उनके प्रोफाइल के लिंक है, तो इसको आप लिंक को सेलेक्ट कर करके आप चूज कर सकते हैं आप किसके अंडर आपको वर्क करना है, जो जेआरएफ कैटेगरी के स्टूडेंट्स होंगे। आप लिस्ट देख लीजिएगा और इंडिविजुअली विजिट कर लीजिएगा। अब बात करते हैं स्पॉन्सर प्रोजेक्ट्स के बारे में। तो यहाँ पे रहा GATE और एलएस वालों के लिए इंस्टीट्यूट फंडेड पीएचडी पोजीशन। इसमें GATE, LS, iit jam या फिर एक कोई भी एग्जाम क्वालिफाइड नहीं हुआ एलिजिबल है। तो इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट प्रोफेसर के नाम दे रखे हैं, उनके अंदर कौन सा प्रोजेक्ट आया है वो दे रखे हैं और एलिजिबिलिटी दे रखी है। तो जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे प्रोफेसर सुप्रीतम दत्ता के अंडर प्रोजेक्ट आया हुआ है और इसमें GATE, NET, LS, iit JAM eligible है, के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। इसी तरह आप देख सकते हैं अमित कुमार मंडल, इनके अंदर भी GATE, एलएस और iit jam नीडेड है। उसके बाद आप देख सकते हैं लाइक रॉबर्ट सर के अंडर, तो इनके अंडर भी GATE, एलएस मांगा हुआ है। और नेक्स्ट बात करते हैं शंकर मैती सर के, तो इनके अंडर भी उन्होंने GATE एलएस मांगा हुआ है। और आगे बढ़ते हैं, सो इसमें सिर्फ एक आई थिंक, हाँ सिर्फ एक ऐसा नाम है राधिका के मैम के अंडर। यहाँ पे उन्होंने किसी भी लाइक कोई भी नेशनल लेवल एग्जामिनेशन क्वालिफिकेशन नहीं मांगा है। तो जिनके पास कोई भी जेआरएफ नहीं है या फिर जिन्होंने कोई भी नेशनल एग्जाम क्वालिफाई नहीं किया है, तो वो इनके अंडर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ऊपर जो भी नाम दिए गए थे प्रोफेसर्स के, उनके अंडर जेआरएफ के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, जो अपने मन मुताबिक अपना टॉपिक या फैकल्टी चूज कर सकते हैं। उसके बाद ये लिस्ट जो दी गई है वो डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स लिस्ट दी गई है जो प्रोफेसर्स के अंडर आई है, जिसमें GATE एलएस के स्टूडेंट एलिजिबल हैं, सिर्फ इनको छोड़ के इसमें कोई भी अप्लाई कर सकता है। ठीक है, तो इतना बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट बात करते हैं डेट्स के बारे में। तो आपको अप्लाई कहाँ से करना है, तो इस लिंक से अप्लाई करना है, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो पीएचडी एप्लीकेशन प्रोसेस है वो एक मार्च से स्टार्ट हो चुका है, लास्ट डेट इसकी थर्टी अप्रैल है। ठीक है, तो जिन अभी GATE का रिजल्ट आने वाला है तो उसके बाद भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इन्होंने दो मंथ का विंडो रखा हुआ है, यानी डीबीटी एग्जाम तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो पीएचडी एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होगा एक मार्च को, लास्ट डेट थर्टी अप्रैल होगी और जो शॉर्ट लिस्टेड स्टूडेंट होंगे उनकी लिस्ट आठ मार्च को आ जाएगी। इंटरव्यू जो होगा चौबीस से इकतीस तक होगा। जो रिजल्ट आएगा पीएचडी का वो दस जून को आएगा और रजिस्ट्रेशन जो है पीएचडी के लिए दस जून से स्टार्ट हो जाएंगे। फिफ्टीन जुलाई तक रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर सकते हैं और एट ट्वेंटी एट जुलाई से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी।
ठीक है, तो एक बार फिर सामने बता देता हूँ, IISER कोलकाता के थ्रू पीएचडी एडमिशन है। इसमें एमएससी, बीटेक, एमटेक या बीएससी फोर्थ ईयर के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। इसमें अगर आपके पास जेआरएफ तो आप किसी भी प्रोफेसर के अंडर किसी भी टॉपिक वर्क कर सकते हैं। अगर पास GATE, एनएट, एलएस वगैरह है तो आप जो वहाँ के स्पॉन्सर प्रोजेक्ट्स हैं प्रोफेसर के अंडर जिसकी लिस्ट दी गई थी उसके अंडर आप अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ एक ऐसे प्रोफेसर दिखाया मैंने जिनके अंडर किसी भी नेशनल एग्जामिनेशन की जरूरत नहीं है, तो उन जिन्होंने किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई किया नहीं है तो आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और जिनका अभी तक GATE वगैरह क्वालिफाई नहीं हुआ है तो आप GATE का रिजल्ट का वेट करिए, उसके बाद अप्लाई कर लीजिएगा। और इसके बाद भी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you.